Sushant Singh Rajput की फैमिली है नाराज। सुशांत की लाइफ पर बेस्ड फ़िल्म न्याय का टीजर हाल ही में रिलीज किया गया। इस फ़िल्म को प्रोड्यूस किया है अशोक सरावगी ने, जो कि sushant singh rajput मामले में अक्यूज्ड उनकी मैनेजर श्रुति मोदी के वकील रहे। जिस दौरान वो इस केस पर काम कर रहे थे, तभी उन्होंने इस केस की इतनी गहराइयां देखी कि उन्होंने इनकी स्टोरी पर फ़िल्म बनाने का मन बना लिया। और अब तो इस फ़िल्म का टीजर भी आ चुका है, जिसमें बहुत कुछ वैसे ही सीन्स दिखाए हैं जैसे कि हमने sushant singh rajput मामले में देखे थे, उनके बेडरूम के सीन, reah chakravarty के पुलिस स्टेशन में जाने के सीन, महेश भट्ट और रिया के कुछ वीडियोस, इस तरह के काफ़ी सीन्स इस मूवी में दिखाए गए हैं। और अब इस पर sushant singh rajput की बहन प्रियंका, जो कि सुशांत के काफ़ी क्लोज थी, सुशांत उनको सिस्टर से ज़्यादा बेस्ट फ्रेंड मानते थे, अपनी हर बात प्रियंका से शेयर करते थे। और तो और प्रियंका वही हैं जिनके ऊपर reah chakravarty ने केस कर दिया कि सुशांत को प्रियंका ने ही कुछ दवाइयाँ लिख कर दी थी दिल्ली के एक डॉक्टर से लिखवा कर, कि वो दवाइयाँ लेकर सुशांत की तबीयत बिगड़ी। हालांकि प्रियंका पर अभी ये केस चालू है, सीबीआई इस मामले में है और इसकी सुनवाई रेगुलर बेसिस पर चल रही है। लेकिन अब प्रियंका ने सुशांत पर बनी इस फ़िल्म को लेकर रिएक्ट किया है। उन्होंने अपना गुस्सा जाहिर करते हुए एक ट्वीट में लिखा है, बेहद दुख और दुर्भाग्यपूर्ण परिस्थितियों में ये एक अपूर्णीय क्षति हुई है जिसने सामूहिक चेतना को झकझोर कर रख दिया है, बहुत दुख पहुंचाया है। ये हमारे परिवार के प्रिय सदस्य को खोने का दुख है जो कि अभी भी बहुत गहरा है। ऐसे प्रयास न केवल हमारी निजता का हनन है, बल्कि हमारे प्यारे सुशांत का नाम खराब करने और गलत तरीके से पेश करना है। ऐसे घृणित कार्य मानवता को भी चोट पहुंचाते हैं। कुछ इस तरह से प्रियंका ने दुख जताया है। उन्हें दुख है कि उनके भाई की स्टोरी जिस पर अभी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है उसके ऊपर एक फ़िल्म बना दी जा रही है और तथ्य किसी को नहीं पता, लेकिन उसे पता नहीं इस फ़िल्म में किस किस तरह से पेश किया गया है, क्या कुछ इस फ़िल्म में इन्होंने बनाया है ये किसी को नहीं पता। लेकिन हाँ, कहीं ना कहीं सुशांत की इमेज पर इस फ़िल्म का बहुत बड़ा असर पड़ेगा और यही दुख सुशांत की बहन प्रियंका ने जताया है।